चांडिल अनुमंडल क्षेत्र के चांडिल डाक बंगला परिसर में चांडिल निवासी प्रमोद शर्मा द्वारा प्रेस वार्ता में यह स्पष्ट रूप से कहा गया कि आगामी विधानसभा चुनाव में वो निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में खड़े होंगे। प्रमोद शर्मा ने कहा कि आज तक ईचागढ़ विधानसभा क्षेत्र में नेता केवल वोट के समय जनता के पास आते हैं और केवल अपना काम निकलने के लिए झूठी सांत्वना देते हैं और काम खत्म हो जाने के बाद कभी दोबारा गांव में देखने तक नहीं आते। मेरी उम्र अभी तक 45 वर्ष हो चुकी है, अभी तक लगभग पाँच बार वोट दे चुका हूं। आज तक यहां कोई भी काम नहीं हुआ। ये क्षेत्र जस का तस पड़ा हुआ है। सभी नेता झूठ बोलकर चले जाते हैं। जो भी नेता आ रहे हैं सेवा की भावना से नहीं आ रहे हैं, केवल धन अर्जन करने और अपने वोट बैंक को बचाने के लिए आ रहे हैं। हमारा उद्देश्य है कि इस स्थिति को चेंज करना है। सेवा के लिए आए हैं तो सेवा कीजिए, पब्लिक की सेवा, जनता की सेवा ही सबसे बड़ा धन होता है। इस क्षेत्र में कोई भी नेता जनता का हित नहीं सोच रहा है। जो भी आते हैं सभी अपने स्वार्थ के लिए आते हैं। प्रमोद शर्मा ने कहा कि यहाँ के नाली की वही स्थिति है, रोड की वही स्थिति है, बिजली पानी की वही स्थिति है। स्कूल कॉलेजों में भी विधि व्यवस्था खराब है। ब्लॉक एवं थाना तक यहाँ पर खराब स्थिति में पड़े हुए हैं। हॉस्पिटल है मगर हॉस्पिटल में डॉक्टर नहीं है। मरीजों को इमरजेंसी के समय दूर शहर में इलाज के लिए जाना पड़ता है। यहाँ की पूरी विधि व्यवस्था चरमराई हुई है।
नेतागण यहाँ आ रहे हैं, सेवा की भावना से नहीं आ रहे हैं, केवल धन अर्जन करने की भावना से आ रहे हैं। हमारा मुख्य उद्देश्य है कि इस इस स्थिति को चेंज करना है। इस स्थिति को चेंज करना, सेवा के लिए आए हैं तो सेवा कीजिए, पब्लिक को सेवा कीजिए, जनता का सेवा कीजिए, जनता का हित को देखिए, जनता का कोई हित नहीं देख रहा है। जो भी कर रहा है केवल अपने स्वार्थ के लिए कर रहा है। हम लोग परेशान हो गए हैं। हम लोग देखकर स्कूल नाली भी वही स्थिति, रोड का वही स्थिति, बिजली का वही स्थिति, कॉलेज का वही स्थिति, थाना का भी वही स्थिति, ब्लॉक जाओ तो वही स्थिति, हॉस्पिटल में डॉक्टर नहीं, ब्लॉक में पैसा लगता है, थाना में जाओ तो से ये क्या बोलता है उसको, पैरवी चाहिए। ये स्थिति, ऐसा स्थिति को बना दिया गया है कि पूरा व्यवस्था को चरमरा कर रख दिया गया है। आखिर जाए तो जनता कहाँ जाए।
तो इस बार क्या विचार बना लिया
इस बार विचार बनाए हैं कि निर्दलीय से हम मैं भी विधायक में, में खड़ा हूँगा और जनता को सच्चाई सभी के सामने लाऊंगा और जितना हो सके सेवा करने का कोशिश करूंगा।
तो मतलब सुनिश्चित बना लिया कि इस बार ईचागढ़ विधानसभा में चुनाव लड़ने के लिए।
हाँ एकदम सुनिश्चित हाँ सुनिश्चित बना लिए हैं कि विधानसभा से इस बार चुनाव लड़ेंगे।
क्या नाम है आपका?
प्रमोद कुमार शर्मा।